मैं हूँ नफीजा खान और राब देख रहे हैं बोल्ड स्काइ आज हम बात करेंगे दूद के बारे में जी हाँ, दूद के फायदों के बारे में तो आपने अब तक बहुत सुना होगा, बहुत बढ़ा होगा पर आज हम इसी दूद के बारे में आप के लिए लाए हैं कुछ दर्चस पचानकारिया जी हाँ, अक्सर देखा जाता है ना कि बच्चों को तो हम दूद पीने के लिए डाटते हैं लेकिन घर के दूसरे सदस्य दूद के मामले में उतना अध्यार नहीं देते जबकि बढ़ती उम्र में भी दूद पीना उतना ही जरूरी होता है जितना की भच्चपन में वहीं कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो कि अपने कमफर्ट के हिसाब से दूद पीने हैं जैसे बच्चों को दूद नाश्ते में दिया जाता है तो बड़े बुजर्ग दूद रात में सोने से पहले पीना पसंद करते हैं दूद पीने का सही समय क्या है इस बात को लेकर हर किसी के मन में दुविधा रहती है कई लोग कहते हैं कि दूद नाश्टे की साथ पीना अच्छा होता है तो कई लोग इसे रात में पीना ज्यादा अच्छा समझते हैं हाला कि दूद का सेवन दिन में किया जाए तो ये हमें दिन भर एनरजी देता है और रात में लिया जाए तो ये दिमाग को शांत करके अच्छी नींद लाने में काफी मददकार साबित होता है बात की जाए अगर आयरवेट की तो उसमें रात में दूद पीने को प्रात्मित्ता दी गई है अगर दूद पीने के सही समय को लेकर आपके भी मन में कोई शंका दुविदा चलती है तो आज आपकी ये सारी शंकाएं हम दूर कर देते हैं और बताते हैं आपको दूद से चुड़ी कुछ ज़रूरी बाते और आज हम आपको बताते हैं कि क्या होता है जब आप अलग-अलग समय पर दूद पीते हैं पचाने में भारी होने की वज़र से सुबह दूद पीने से मना किया जाता है लेकिन माना जाता है कि इस समय दूद पीने से दिन भर शरीर में एनरजी बनी रहती है दोपहर के समय दूद पीना बुजूर्गों के लिए फायदे मन्द होता है क्योंकि इसे शरीर को ताकत मिलती है शाम के वक्त दूद पीना आखों के लिए बहुत फायदे मन्द होता है वहीं अगर आप रात को दूद पीएं तो इसे सबसे अच्छा माना जाता है क्योंकि इससे शरीर की दिन भर की ठकावत मिट जाती है और एक अच्छी नींद आती है दूद में ट्रिप्टोफन नामक अमीनो एसिट की मौजूदकी से नींद के हार्मोन स्थर को बढ़ाने में मदद मलती है इसी वज़े से रात को दूद पीने से अच्छी नींद आती है दूद कैल्शियम का छस्तरोत होता है जो कि हड्यों को मजबूत बनाने में मदद करता है दूद में प्रोटीन होता है जो कि मास पीशियों के विकास के लिए बहुत ज़रूरी है पर हाँ दूद को पीने से पहले कुछ और बाते हैं जिसे आपके लिए जान लेना बेहत ज़रूरी है कमजोर पाचन तंत्र, तवचा संबंधी समस्याओं, खासी, अपच और पेट में कीड़े जैसी समस्याओं से अगर आप परिशान हैं तो दूद के सेवन से आपको बचना चाहिए दूद को कभी भी खाने के साथ नहीं पीना चाहिए क्योंकि ये जल्द हसन नहीं होता इसलिए हमेशा अलग से गर्म करके दूद का सेवन करना चाहिए आयरवेट के अनुसार रात को सोने से पहले दूद पीने के लिए जरूरी है कि आप शाम के भोजन के दो घंटे के बाद ही इसे पीएं ताकि आपको रात को दूद पीने से ज्यादा फायदा मिल सके तो आज हमने आपको बताया दूद के फायदे और साथी साथ ये भी बताया कि किस वक्त दूद लेने से क्या क्या फायदे होते हैं बहुत जल्द मिलेंगे कुछ और खास जानकारियों के साथ फिलहाल बोल्ट सकाई में बस इतना ही